कि मैं आगा है आपके पास एक एंडेम्शन फंक्षेन गीवन है इंवेस्टमेंट गीवन है गवर्मेंट एक्से बाइट्ट गीवन है और डिस्पोजिबल इंकम क्या होता बता रखा है calculate the following equilibrium level of income change in equilibrium level of income if the government expenditure increased by 500 crore clear regime you you झाल झाल यहां पर सॉल्व करेंगे 60% of 50 तो आपके पास पर 30 आ जाएगा सॉल्व करेंगे यहां पर तो 0y-0.60y इक्वल्स तो 250-30 तो 220 and 0.40y इक्वल्स तो 220 and y इक्वल्स तो 220 अपान 0.40 यहां पर आपका 2-0 आजाएगा और यह अपका y इक्वल्स तो 220 अपान 4 सॉल्व करेंगे तो y इक्वल्स तो यह आपके पास में क्या आ गया आपका y आ गया क्लेरे जी समझें कोई डाउट आपको तो हमने कुछ 150 करोड 0.650 का आपको कैल्कुलेटर तो अलाओ है 50 into 0.60 थर्टी ठीक है वैली रिप्लेस गल्ट से रहे हैं हमने कंजंशन पंक्शन इक्वल्स टू 150 प्लस 0.60 वाई माईनेस टेक्स 50 करोड है प्लस गवर्मेंट एक्सपेंडीचर तो गवर्मेंट एक्सपेंडीचर आपको कितना हंड़ करोड है तो 150 प्लस 100 250 और 0.60 वाई और इधर होगे आपके पास में माईनेस का 30 अब यहाँ पर आपके पास में 0.4Y एक्पल्स टू फिप्टी मैनेस 30, 220 डिवाइड ये बाई पॉइंट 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 जीरो अभी आ रहे कुछ नहीं पास में है कोई अभी आई रहे रहे रूप जो वाई पॉइंट फिप्टी क्रोड आपके रहेगा अधे यार में गरवड आना बार बार करता हूँ क्या इन्वेस्टमेंट 120 गरोड क्लियर जी तो 670 ही होगा इन्वेस्टमेंट क्या आपका इस बन गर्मेंट एक्सपंडिचे कंजम्शन ले लिया इन्वेस्टमेंट गर्मेंट एक्सपंडिक्टिचर 120 चलिए शॉल करते हैं 0.40 बाई equals to 250 plus 120 आपका 370 or minus 30 0.40 y equals to आपका 30 तो 340 and y equals to 340 upon 0.40 and y equals to 340 divided by 0.40 हाँ 850 क्रोड यह स्ली मिस्टेक हो रहे हैं बार बार इन्वेस्टमेंट भे रहे हैं मिस हो रहे हैं यह इन्वेस्टमेंट डालना भूल गया मैं आई चीजिए पर ठीक है जी कि दन और आपका 850 क्रोड आ गया है और स्वाल करेंगे यहां पर हम अब गवर्मेंट एक्सपेंडिचर इंक्रीश्ट बाई 50 क्रोड तो गवर्मेंट अगर आप अपने एक्सपेंडिचर को 50 क्रोड अगर वो इंक्रीश कर देगा तो पहले आपके नेशनल इंकम मैं अगर बात करो तो वाई एक्वल्स कितना होगा आपके पास में वन फिप्टी जीडो पाइंट इस वन प्लस वन प्रिंटी इस वन तो नेशनल इंकम निकालने की बात कर रहा ह अब सवाल क्या आपका चेंज इन एक्लिर्म लेवल ऑफ इंकम इफ गॉवर्मेंट एक्सपेंडिचर इंक्रीस बाइ 50 करोड़ मतलब क्या गॉवर्मेंट का एक्सपेंडिचर अगर जी से हंडर्ड से वन फिप्टी हो जाए तो एक्लिर्म लेवल में क्या चेंज आएगा अब वन फिप्टी के कोडिंग आप वाई निकालो दुवारा से और फिर देखो आपके इंकम में कितन इंक्रीस बाइगे तो आप नैशनल इंक्रीस रूट अगे पहले आपका आपको पचासपा तो एक्सपचिस क्रोड नैशनल इंकम में चेंज आपके आ जाएगा ठीक है जी हाँ जी नेश्ट कोश्चन कंसीडर आठ्रीक सेक्टर एक्रामी मॉडल कंजंप्शन इन्वेस्टमेंट गर्रमेंट एक्सपेंडिचर टेक्स कंप्यूट देक्लिर्म लेवल अफ इंकम एंशोर इट्स डा डागरमेटिकली डागराम से अपको बताना है कंप्यूट कंजं कैसे हो जाता है अरे यार आप अक्षे ये एक इतनी छोड़ी से बादा बार्वाण कितनी वर मता चुका हुआ को किया बात करें आप देखो यहाँ पर वाई में से यह वाई में से माइनस हो जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स जीरो वाई होगा तो यह एक होता है अब आप calculator लीजिए, इसमें लिखिए एक घटा और 0.60 0.60 क्या है? 0.40 y का y रहेगा बस इसमें से ये minus हो जाता है और y का y रहता है, ऐसे आता है ठीक है? चले इस question कर ले क्या है, बस्ते है, बस्ते है चलो, करो इस question को और कर लें, आज भी खतम करेंगे स्कोन consider a three sector economy where consumption function is this चले, solve करते है ये रहा है देखेजे y equals to क्या होगा आपका? c plus i plus government expenditure and y equals to c तो consumption function क्या है हमारे पास में? 20 plus 0.80 और आपका y minus tax तो tax हमारे यहापर क्या गिवने? tax हमारा 10 करोड है plus investment investment क्या है? 50 करोड है plus government expenditure क्या है? government expenditure 20 करोड है solve करते है y equals to 20 plus 0.80y minus 80% of 10 8 plus 70 solve करेंगे y equals to आपके पास में 20 and 70 90 और आपके 72 और plus 0.80y ठीक है? y minus 0.80y equals to 72 यह क्या होज़गा? एक आपका होगा है तो क्या होज़गा? 0.20y equals to 72 clear है गी? कैसे minus करते हैं पता है ना आपको? 1 में से आप यह minus कर दीगे 0.20y आएगा equals to 72 and y equals to 72 by 0.2 clear है? and y equals to एक बड़ा 5 बदला 5 10 और 535 एक चत्ती 360 clear है जी? समझे? क्या कर रहा है? बहुतर डिवाइड़े बाए 0.20 आप 360 यह आपका क्या है? यह आपके पास में y की value आ गई है clear है? सबसे पहला क्योश्य मुच्छा तो y क्या होगा आपका? तो देख लेजिए आप अपने पास में y equals to 410 क्रोड कर रहा है? 20 plus 0.8 y 8 82 20 20 70 90 minus 2 82 मैंने क्या गए रहा है? अहो अहो महराजी आप बोलते भी नहीं हो है? 90 minus 8 कितना होगा हमारा? 82 plus 0.80 y कितना हो जाएगा मेरे पास तो 0.20 y equals to 82 and y equals to 10, 16 0.8 y 0.20 y equals to 0.20 y equals to 82 and y equals to 82 by 0.20 and y equals to 82 divided by 82 divided by point आज है ना? कई दिन ही खराब होता है कई बार 410 clear है? 10 और 1 48 से 41 ठीक है? 410 क्रोट आपको बाई आया है? बोल क्या रहे है? compute the consumption at the equilibrium compute the level of income and source its diagram diagram बनाओगे तो कैसे बनाओगे? diagram में aggregate demand बनेगा पहले आप consumption function होगा this one फिर consumption function फिर investment डालोगे यह हो जाएगा फिर investment में आप government expenditure डालोगे यह आजाएगा clear है? तो इस तरीके से आपका यह aggregate demand बन जाएगा और यह इस तरीके से इंटरसेक्ट कर रहा है और यह आपके पास इंकम हो गया यह equilibrium point हो गया तो यह हम ने कर रहा है तो इस तरीके से consumption government expenditure और फिलस investment aggregate demand और यह कट करेगा आपका national income diagram से representation दे दिया इसका और आपसे पूछ कर रहा है compute at the equilibrium level of income consumption at the consumption तो consumption function आपका रखा गया दिसमर बस y d आप यह value देंगे y minus t और solve कर लेंगे आपके पास आपके पास consumption आजएगा तो 40 करोड clear total leakage क्या होता है आपके पास leakage होता है आपके पास s plus t clear जी तो s plus t अगर आप करेंगे leakage s plus t total leakage पूछ रहा है आपसे तो y equals to minus c और plus t solve करेंगे यहाँ पर तो आपके पास पे this one लेकिन आपके पास s plus c t से निका सकते ना आपके पास saving तो आप पहले saving निकाल लो total leakage के लिए saving कैसा निकालेंगे consumption function दिया हूँ था ना आपको क्या दिया हूँ था consumption function तो आपके पास मैं क्या कह रहा हूं आप से कंदम्शन फंक्शन गिवन है आप सेविंग फंक्शन निकालेंगे यह माइनस को जाता है और यह आपका एंपीस हो जाएगा और वाइडी हो जाएगा कि आरीया बावाज अब ठीक है जी अरे टाइम भी ज्यादा हो गया बात समय में आपको आया है यह नहीं है तो कंदम्शन फंक्शन सेविंग फंक्शन अब आप यहाँ वाई डी रख देंगे मतलब कि वाई माइनस टेक्स और आप एस निकाल लेंगे और एस प्लस आपके पास में टेक्स यह ल जहां गवर्मेंट आ जाता है वह अपन इकनों मडल जाता है तो आप एस फंक्शन निकाल करके सेविंग निकाल देना तो सेविंग प्लस टेक्स आपको आपको दिया होगा है ऐसी कर लो तो आब हर तरीके के सवाल आपके हो चुके हैं क्लियर है कि समझ गए फिर हम मिलते हैं नेक्स्ट क्लास इसमें उम्मीद करते हैं आपको यह सब कुछ अच्छे से समझ में आया होगा